यूपी के खेल युवा कल्याण एवं पंचायत राज मंत्री उपेंद्र तिवारी का अजीबोगरीब बयान सामने आया। उन्होंने आज बयान देते हुए कहा है कि देश की पंचानवे प्रतिशत जनता डीजल पेट्रोल का उपयोग नहीं करती है, मात्र मुट्ठी भर लोग हैं जो डीजल पेट्रोल का उपयोग करते हैं। देश में प्रति व्यक्ति आय दुनी होने की तुलना में डीजल पेट्रोल के दामों में किसी प्रकार की कोई बढ़ोतरी नहीं हुई है। विपक्ष इसका प्रोपेगेंडा बनाने में लगा हुआ है। वहीं उन्होंने कहा कि देश में लोगों को आमदनी बढ़ी है, उसी हिसाब से डीजल पेट्रोल के दाम बहुत कम है। ये अजीबोगरीब बयान उन्होंने जालौन के उरई विकास भवन सभागार में पत्रकारों से बात करते हुए दिया है। यूपी के खेल युवा कल्याण मंत्री जालौन के उरई में आज़ादी के पचहत्तरवें वर्ष पर अमृत महोत्सव समारोह में संगोष्ठी को संबोधित करते हुए आए थे। उन्होंने कहा कि पहले तो सरकार की उपलब्धियों का बयान किया, बाद में उन्होंने जब पत्रकारों से बात की तो उन्होंने कहा कि देश में मोदी और प्रदेश में योगी द्वारा विकास की गंगा बह रही है, विपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं बचा है, इसलिए आवश्यक मुद्दों के उछाल में लगे हुए हैं। वहीं जो अब उनसे सवाल पूछा गया कि देश में पेट्रोल डीजल के दामों में लगातार इजाफा हो रहा है, लेकिन सरकार द्वारा कोई भी काम नहीं किया जा रहा है, तो इस पर उन्होंने कहा कि देश में मुट्ठी भर लोग हैं जो डीजल और पेट्रोल का उपयोग करते हैं, बाकी पंचानवे प्रतिशत लोग डीजल और पेट्रोल का उपयोग नहीं करते हैं। वो लोगों की आमदनी में इजाफा भी हुआ है, उस हिसाब से डीजल और पेट्रोल के दामों में किसी प्रकार की कोई बढ़ोतरी नहीं है।
चौंतीस ब्लॉक ऑर्गेनाइजर की बी ओ की वैकेंसी युवा कल्याण विभाग में पिछले साल छह महीना पहले माननीय मुख्यमंत्री जी और हम लोगों ने सर्टिफिकेट दिए, और जहां जहां कमी थी जो अड़सठ साल में नहीं हुआ, पाँच लाख से ऊपर नौजवानों को पारदर्शिता के तौर पे समाजवादी पार्टी की सरकार की तरह नहीं कि पी सी एस और पी पी एस बनाने की फैक्ट्री समाजवादी पार्टी का कार्यालय होगा। इलाहाबाद में प्रयागराज में पढ़ने का सौभाग्य मिला है। लोक सेवा आयोग में कभी पेपर आउट नहीं होता था, लेकिन समाजवादी पार्टी की सरकार में उत्तर प्रदेश और देश के नौजवानों के साथ खिलवाड़ करते हुए, उनके भविष्य के साथ खिलवाड़ करते हुए पी सी एस और पी पी एस बनाने की भी फैक्ट्री अनिल यादव जैसे एक भ्रष्टाचारी दुराचारी को लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष बना दिया था। तो वह नौबत नहीं है। पारदर्शिता के तौर पे हम मंत्री हैं, हम अपने विभाग में और योगी जी की सरकार में अपने परिवार को हम नौकरी नहीं दिला सकते।
स्टेडियम में।
लेकिन अगर किसी गरीब आदमी का मेधावी बच्चा होगा, पढ़ने वाला होगा, तो वह नौकरी उसको मिलेगी, बिना एक पैसा दिए मिलेगी, पारदर्शिता के तौर पे मिलेगी। और रोजगार के अवसर सृजन हुए हैं और हजारों करोड़ों लोगों को रोजगार मिल रहा है।
मंत्री जी, लगातार बढ़ते डीजल और पेट्रोल की कीमतों को लेकर के और विपक्ष का आरोप है कि आम आदमी की कमर तोड़ी जा रही है, थाली सब्जी गायब हो रही है, थाली से सब्जी गायब हो रही है, क्या कहेंगे आप?
देखिए देखिए विपक्ष के पास आज कहने के लिए कोई मुद्दा नहीं है और विपक्ष मुद्दा विहीन है। और आप दो हज़ार चौदह से पहले का आंकड़ा ले लीजिएगा और आज का आंकड़ा ले लीजिएगा, और प्रति व्यक्ति आय मोदी जी और योगी जी की सरकार बनने के पहले क्या थी और आज कितनी है, तो प्रति व्यक्ति आय दोगुनी बढ़ी हुई है।
दुगनी से भी ज्यादा आज बढ़ी हुई है साढ़े चार साल और सात साल के अंदर, ठीक ना।
पेट्रोल की कीमतों पर क्या कहेंगे आप?
और पेट्रोल की कीमत, पेट्रोल और डीजल बिजली की सप्लाई सरकार कर रही है। आज चंद मुट्ठी भर लोग हैं जो फोर व्हीलर गाड़ियों से चलते हैं, जिनको पेट्रोल की उपयोगिता है। आज समाज के अंदर पंचानवे परसेंट लोग हैं जिनको पेट्रोल की आवश्यकता नहीं है और मुफ्त में आज सौ करोड़ से ऊपर लोगों को मुफ्त में वैक्सीन सरकार ने दिया है। आज corona में फ्री में इलाज दिया, घर घर में दवाइयाँ बांटी जा रही है, मुफ्त में दवाई, मुफ्त में मुफ्त में पढ़ाई, मुफ्त में सिंचाई और मुफ्त में कढ़ाई, ये सारा सरकार मुफ्त में सरकार ने लिया है। और इस हिसाब से अगर अन्य राज्यों की तुलना करेंगे तो अभी उत्तर प्रदेश में और देश में बहुत कम मूल्य बढ़े,
तो क्या मुफ्त के कारण ही डीजल पेट्रोल के दाम जो है लगातार बढ़े हुए हैं?
कहीं नहीं बढ़ा है। अगर प्रति व्यक्ति आमदनी की आय से तुलना करेंगे तो अभी पेट्रोल डीजल।